हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम चैनल Upchar Nuskhe में रोज एक लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप डेली एक नई वीडियो देख सकेंगे।
सिर्फ 15 मिनट में पाए ब्लैकहेड्स से छुटकारा। आज कई लोग चेहरे पर हो रहे ब्लैकहेड्स की समस्या से काफ़ी परेशान रहते हैं। हालांकि ये आम समस्या है, लेकिन इनके हो जाने के कारण चेहरे की सुंदरता फीकी पड़ जाती है। ब्लैकहेड्स तैलीय त्वचा, प्रदूषण और त्वचा की देखभाल के अभाव में हो जाते हैं। अगर इस समस्या को समय रहते ध्यान ना दिया जाए तो यह और भी बढ़ जाती है, जिसके कारण चेहरे पर दाग धब्बे होने लगते हैं। हम में से ही कई लोग ब्लैकहेड्स से छुटकारा पाने के लिए बाजार के केमिकल युक्त प्रोडक्ट्स का प्रयोग करते हैं, जिनके प्रयोग से चेहरे पर हो रहे ब्लैकहेड्स ठीक हो जाते हैं। लेकिन अगर आप चाहें तो कुछ खास घरेलू उपायों को अपनाकर भी इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। आज हम आपको कुछ ऐसे आसान और घरेलू उपाय बताएंगे जिनके प्रयोग से ब्लैकहेड्स को आसानी से दूर किया जा सकता है। आलू का प्रयोग। आलू में विटामिन सी पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है, जो हमारी स्किन के लिए काफ़ी लाभकारी होता है। इसका प्रयोग ब्लैकहेड्स के उपचार में भी किया जाता है। इसके प्रयोग के लिए सबसे पहले आलू को छीलकर टुकड़े कर लें और अब इनका रस निकालकर चेहरे में हो रहे ब्लैकहेड्स पर लगाएं। जब यह रस सूख जाए तो चेहरे को साफ पानी से धो लें। यह उपाय ब्लैकहेड्स के उपचार में बहुत प्रभावी ढंग से काम करता है। चावल का आटा और दूध का प्रयोग। ब्लैकहेड्स से छुटकारा पाने के लिए यह सबसे आसान और बेहतरीन तरीका है। इसके लिए सबसे पहले एक चम्मच चावल का आटा लें और अब इस आटे में थोड़ा सा दूध मिलाकर मिश्रण तैयार कर लें। अब इस मिश्रण से चेहरे पर हल्के हाथों से मसाज करें और 15 मिनट बाद चेहरे को हल्के गुनगुने पानी से धो लें। इस उपाय को आप हफ्ते में 2 से 3 दिन कर सकते हैं। नींबू और शहद का प्रयोग। नींबू और शहद का मिश्रण भी ब्लैकहेड्स को दूर करने में काफ़ी लाभकारी माना जाता है, क्योंकि इससे न सिर्फ ब्लैकहेड्स की समस्या से राहत मिलती है, बल्कि यह चेहरे पर नमी और चमक प्रदान करने का भी काम करता है। इसके प्रयोग के लिए सबसे पहले शहद और नींबू को बराबर भागों में मिलाकर ब्लैकहेड्स वाली जगह में हल्के हाथों से रगड़ें और 10 मिनट बाद चेहरे को साफ और गुनगुने पानी से धो लें। स्टीम लें। ब्लैकहेड्स से जल्दी छुटकारा पाने के लिए स्टीम भी सबसे अच्छा और बेहतर ऑप्शन माना जाता है। इसके लिए आप अपने चेहरे पर स्टीम लें। इससे आपके चेहरे की अंदर तक सफाई होती है, जिससे ब्लैकहेड्स को आसानी से निकाला जा सकता है। दालचीनी और शहद का प्रयोग। दालचीनी और शहद का मिश्रण भी ब्लैकहेड्स हटाने के लिए काफ़ी लाभकारी होता है। इसके प्रयोग से न सिर्फ ब्लैकहेड्स की समस्या से छुटकारा मिलता है, साथ ही इससे चेहरे को नमी भी मिलती है। इसके लिए सबसे पहले दालचीनी का पाउडर तैयार करें और अब इस पाउडर में शहद को मिलाकर ब्लैकहेड्स वाली जगह पर हल्के हाथों से मलें। 10 मिनट बाद चेहरे को साफ पानी से धो लें। ऐसा करने से कुछ ही दिनों में ब्लैकहेड्स की समस्या दूर हो जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आपको यह सभी बातें पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।